नमस्कार दोस्तों, मेरे किचन में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही टेस्टी स्वादिष्ट Achari bhindi recipe. दोस्तों, अगर आप सभी को मेरी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। Achari bhindi बहुत ही झटपट बन करके तैयार हो जाती है। इसे बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर बहुत सारे मसाले ले लिए हैं। एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर, एक टेबल स्पून लहसुन अदरक हरी मिर्ची कुटी हुई, एक टीस्पून साबुत सौंफ, इसी के साथ में एक टीस्पून अमचूर पाउडर, एक टीस्पून कलौंजी, इसी के साथ में हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर ली हूँ, हाफ टी स्पून अजवाइन ली हूँ, इसी के साथ में हाफ टी स्पून काला नमक ली हूँ, इससे स्वाद बहुत ही बढ़िया आता है। और एक टीस्पून धनिया पाउडर ली हूँ, सूखी वाली दो लाल मिर्ची, इसी के साथ में दस काली मिर्ची ली हूँ, इससे स्वाद बहुत ही बढ़िया आता है। दो पीस हींग ली हूँ यहाँ पर और हाफ टी स्पून Garam masala powder. Achari bhindi masala बना रहे हैं तो यहाँ पर सभी मसाले अचारी वाली हैं। यहाँ पर कुछ मसालों को मैंने भूनने के लिए गैस पर एक पैन चढ़ा लिया है और इसमें अजवाइन, कलौंजी और इसी के साथ में सौंफ और लाल मिर्ची और काली मिर्ची को भी साथ में लेकर के इन सभी को हम थोड़ा सा रोस्ट कर देंगे, जिससे इसे हमें पाउडर बनाने में आसानी होगी। तो इसे हम दो मिनट के लिए बस खुशबू आने तक भून लेंगे, जिससे कि अब आसानी से पीस जाएगी। अगर आप मसालों को कच्चा पीस करके भून कर बनाना चाह रहे हैं तो ये भी बन सकती है। और भूनते हुए दो मिनट हो चुके हैं। अब चलिए गैस के फ्लेम को बंद कर देते हैं। भुने हुए खड़े मसाले को हम ठंडा होने के बाद पीस करके पाउडर बनाकर तैयार कर लेंगे। अब चलिए मैं भिंडी को काट लेती हूँ। अचारी भिंडी बनाने के लिए यहाँ पर मैंने आधा किलो भिंडी को अच्छे से धोकर सूखे कपड़े से पहले पोंछ लिया है। भिंडी के अगले और पिछले वाले पार्ट को काट करके हटा देना है। तो सभी भिंडी के अगले और पिछले वाले पार्ट को काट करके मैं तैयार कर लेती हूँ। और इसी प्रकार से सभी को काट करके तैयार कर लेना है। यहाँ पर मैंने छोटे छोटे भिंडी लिए थे। अगर आपके पास बड़ी भिंडी है तो उसे दो से तीन पीसेस में काट कर ले सकते हैं। यहाँ पर मैंने सभी भिंडी के अगले और पिछले वाले पार्ट को काट कर हटा दिया है। अब भिंडी के बीच से हम एक एक कट लगा देंगे, जिससे मसाले और नमक आसानी से अंदर तक चले जाते हैं। Achari bhindi recipe बहुत ही टेस्टी लगती है। अगर आप इसे एक बार बना लेंगे तो बार बार बनाने का आपका ज़रूर मन करेगा। इस रेसिपी को आप सभी लोग एक बार ज़रूर ट्राई करें। यकीन मानिए आप सभी को भी बहुत पसंद आने वाली है। और यहाँ पर मैंने सभी भिंडी को काट करके तैयार कर लिया है। अब चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसको बनाने के लिए यहाँ पर मैंने गैस पर एक पैन चढ़ा लिया है। पैन को अच्छे से गर्म होने देना है। जब पैन अच्छे से गर्म हो जाए तो दो से तीन टेबल स्पून सरसों का तेल डाल लेना है। सरसों के तेल में थोड़ा सा धुआँ आने देना है। सरसों के तेल में धुआँ आ जाए, हाफ टी स्पून जीरा डाल लेना है। जीरा को अच्छे से चटकने देना है। जैसे ही जीरा चटक जाए हींग का तड़का लगा लेना है। ऐसा तड़का लगाने से Achari bhindi बहुत ही टेस्टी लगती है। हींग को कुछ सेकंड के लिए भून लेना है। जैसे ही हींग भून जाए कुटी हुई लहसुन अदरक का पेस्ट को डाल लेना है और इसे चलाते हुए हमें दो मिनट के लिए बस भूनेंगे। दो मिनट में अच्छे से भून जाएगा। लहसुन अदरक को भूनते हुए दो मिनट हो चुके हैं। अब इसी कंडीशन में इसमें कटी हुई भिंडी को डाल लेना है और भिंडी को चलाते हुए हमें पकाना है और पकाते हुए हम इसे अच्छे से कोटिंग आने तक फ्राई कर लेंगे। भिंडी को पाँच से सात मिनट तक ऐसे ही मीडियम फ्लेम पर फ्राई करते रहेंगे।
पाँच से सात मिनट में हमारी भिंडी आधी पक चुकी होगी। इसी कंडीशन में हम स्वाद अनुसार से नमक डाल लेंगे। नमक डालने के बाद इसे हम अच्छे से मिलाते हुए चला लेंगे और इसे हम कुछ समय के लिए ढक देंगे, जिससे कि भिंडी बहुत ही जल्दी पक जाएगी। भिंडी को दो से तीन मिनट पकने देते हैं। अब पकते हुए दो से तीन मिनट हो चुके हैं। अब देखिए हमारी भिंडी आधी पक चुकी है। हम इसे कुछ समय के लिए और पकाएंगे। जब भी आप भिंडी की सब्जी बनाएं, भिंडी में थोड़ा सा नमक डाल लें। नमक डालने से आपकी भिंडी एकदम ताज़ा और हरी लगेगी और अंदर से अच्छे से पक भी जाएगी। तो आप इसे एक बार ज़रूर करके देखें, आपकी भी भिंडी बहुत ही हरी लगेगी। और भिंडी को हमें कुछ समय के लिए और पकाना है। भिंडी को पकते हुए पाँच से सात मिनट हो चुके हैं। हमारी भिंडी आधी से ज़्यादा पक चुकी है, तो हमें भिंडी को इतना ही पकाना है। इतना पकाने के बाद इसमें हम सूखे मसाले डाल लेंगे। तो चलिए सभी मसालों को हम एक एक करके डाल लेते हैं। सबसे पहले धनिया पाउडर को डालेंगे। इसी के साथ में गरम मसाला को डाल लेना है। गरम मसाला के साथ ही साथ कश्मीरी लाल मिर्ची को डाल लेना है। यहाँ पर मैं काला नमक डाल रही हूँ। काला नमक डालने से हमारे Achari bhindi बहुत ही टेस्टी लगती है। इसी के साथ में हल्दी को डाल लेना है। Achari bhindi में आप अमचूर का पाउडर डालना बिल्कुल भी ना भूलें। इसकी जगह पे आप चाट मसाला भी डाल सकते हैं, इससे भी हमारी सब्जी बहुत ही टेस्टी लगती है। सूखे मसाले को डालने के बाद इसमें हम कुटे हुए मसाले डाल लेंगे। मैंने इसे मिक्सी में पीस करके ले लिया है, आप चाहे तो इसे कूट कर भी ले सकते हैं। और इसे हम चलाते हुए अच्छे से मिला लेंगे। Achari bhindi की recipe में मसाले थोड़े से ज़्यादा लगते हैं, अगर आप चाहे तो मसाला को थोड़ा सा कम कर सकते हैं। इसे हम दो मिनट के लिए पकने देते हैं। दो मिनट पकने के बाद इसे अच्छे से ऑयल रिलीज होने लग जाएगी। और देखिए पकते हुए दो मिनट हो चुके हैं। इसे अच्छे से ऑयल रिलीज होने लग गई है और भिंडी भी पक चुकी है। Achari bhindi की recipe आपने कई तरह से बनाए होंगे, लेकिन इस प्रकार से एक बार भी नहीं बनाया होगा। आप इसे एक बार ज़रूर बना करके देखिए, आपको बहुत ही पसंद आने वाली है। और लीजिए भिंडी पूरी तरीके से पक चुकी है, तो हम इसी कंडीशन में गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे। लीजिए चटपटी मसालेदार Achari bhindi बन करके तैयार है। मैं इसे प्लेट में सर्व करके दिखा देती हूँ। आज की वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।